Hello friends, Sri Sri food pure veg recipes में आपका स्वागत है।
आज हम बनाएंगे सेवई रोल। हमें चाहिए होगा नींबू का रस, अदरक मिर्च की पेस्ट, गरम मसाला, नमक, चीनी, हरा धनिया, सेवइयाँ, प्याज, बॉयल आलू एक किलो, हरे नारियल का छीन, कॉर्नफ्लोर, क्रश्ड मूंगफली, टमाटर, बॉयल मूंग, मठ, मसूर पचहत्तर ग्राम और इमली की चटनी। सबसे पहले हम आलू को क्रश कर देते हैं, फिर उसमें नमक और नींबू पानी डालते हैं और मिक्स कर लेंगे। अब एक बाउल में बॉईल किए हुए हरे मूंग, मठ मसूर को ले और उसमें नमक, चीनी, गरम मसाला, अदरक मिर्च पेस्ट, सिंगदाना पाउडर, धनिया और हरे नारियल का छीन लेके अच्छे से मिक्स कर ले और फिर नींबू का रस भी मिला दे। अब ये स्टफिंग तैयार है। अब कॉर्नफ्लोर में पानी मिलाकर स्लरी तैयार कर लेते हैं। अब कॉर्नफ्लोर स्लरी भी तैयार है। तो हम क्रश्ड आलू की पूड़ी बनाकर उसमें एक चम्मच स्टफिंग भर ले और कवर कर ले और गोले बनाए। फिर इसे स्लरी में भिगाकर सेवई में कवर कर लेते हैं। इसी तरह एक एक करके सारे गोले बना लेते हैं। ध्यान रहे, अगर आलू चिपचिपे है और गोले बनाने में दिक्कत आए तो आप इसमें टोस्ट को क्रश करके मिला दें, जिससे गोले टूटेंगे नहीं और बनाने में आसानी होगी। जब सारे गोले बन जाए तो तेल गरम कर ले। तेल आ जाए तो आप एक साथ दो या तीन गोलों को फ्राई कर ले। हमने यहाँ पर चार लोगों के लिए सामान लिया है। आप अपने अनुसार सामान सामान लेंगे।
जब तक रोल ब्राउन हो जाए तब तक फ्राई करें और फिर बाहर निकाल लें। ऐसे ही एक एक कर सब रोल फ्राई कर ले। जब सारे रोल तैयार हो जाए तो बाहर निकाल ले। तो रोल तैयार है। अब इसमें इस तरह से स्टफिंग मसाला, प्याज, टमाटर, धनिया और इमली की चटनी डालकर ऊपर सेवई से गार्निश कर ले। तो सेवई रोल सर्व करने के लिए तैयार है।
अगर आपको ये वीडियो पसंद आया हो तो हमारी चैनल को लाइक, शेयर और सब्सक्राइब करिए और बेल आइकन पर क्लिक करना न भूलें, जिससे आपको हमारी नई रेसिपीज़ के नोटिफिकेशंस मिलते रहेंगे।